मेरे यूट्यूब की फैमिली को, मेरे सारे व्यूवर्स को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। नवरात्रि बहुत ही पावन होती है। गुजरात में नवरात्रि दांडिये के साथ खेला जाता है और फ्रेंड्स काफ़ी लोग जो है पूजा पाठ और आराधना भी करते हैं माता रानी। तो फ्रेंड्स आज मेरा जन्मदिन भी है तो मैं आप सबके साथ एक ऑथेंटिक स्टाइल में suji ka halwa की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही सिंपल है, जो सत्यनारायण का शीरा जो बोलते हैं ना, वही मैं बनाऊँगी। माता जी का भोग है वो लगाऊँगी और मेरे दिन की और मेरे ये साल की शुरुआत करूँगी। तो चलिए आज हम बनाते हैं suji ka halwa. तो यहाँ पर मैंने नॉनस्टिक कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर हम देसी घी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ मैं तीन से चार बड़ी टेबलस्पून है वो घी ऐड कर दूँगी। जैसे ही घी मेल्ट हो जाए हम इसके अंदर एक कप सूजी डाल देंगे। सूजी डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे घी के साथ और इसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। आपको ये स्लो गैस पर ही रखना है, स्लो मीडियम गैस पर आप इसकी आंच रख सकते हैं और इसको कंटिन्यूसली चलाते रहें। जैसे ही आप चलाते रहेंगे और ये सूजी सीकने लगेगी तो अपने आप ही घी जो है अलग होता जाएगा। अभी ये सीखा नहीं है, थोड़ी देर में ही ये सीख जाएगा। फ्रेंड्स इसमें थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, पर आप बिल्कुल ऐसे फॉलो करके बनाओगे ना तो आपका suji ka halwa है ना, सत्यनारायण का शीरा जो हम बनाते हैं वैसा ही आपको टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए भूनने के बाद हमारा घी जो है सूजी से अलग होने लगा है और थोड़ी देर में आप देख सकते हैं इसमें झाग भी काफ़ी आ गया है। मैंने सिर्फ आधी टेबलस्पून जो है घी इसमें ऐड किया था आखिरी में। और ये देखिए हमारा सूजी है बहुत अच्छी तरह से पक चुका है और खुशबू तो बहुत ही बढ़िया आ रही है। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम किशमिश डाल देंगे। तो मैं यहाँ छोटी कटोरी है वो किशमिश डाल दूँगी। किशमिश को सूजी के अंदर डाल के थोड़ी देर भूनना है जब तक जो किशमिश है वो अच्छी तरह से फूल ना जाए। जैसे ही फूल जाएगी मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए हमारी जो है किशमिश अच्छी तरह से फूल चुकी है, मतलब ये अच्छी तरह से रोस्ट हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, अब इसके अंदर हम दूध ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें जितना आप सूजी लेते हो तो तीन गुना इसमें जो है दूध लगेगा। आप पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो दूध के साथ, पर मैंने सिर्फ दूध में ही बनाया है क्योंकि इसका टेस्ट जो है ना दूध से बहुत ही बढ़िया आता है। तो हम बाकी का दूध भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
जो सूजी है ना, पूरा दूध सोख लेगी। तो आप थोड़ी देर में देखेंगे अच्छी तरह से सोख हो चुका है हमारा दूध। अब हम क्या करेंगे, इसी के साथ हम ऐड कर देंगे शुगर। तो आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ मैंने दो छोटी सी कटोरी है वो भर के मैंने इस, इसके अंदर शुगर ऐड कर दी है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो मेल्ट होगी शुगर उससे भी थोड़ा पानी निकलेगा। तो इसके साथ हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से और इसको स्लो गैस पर अच्छी तरह से भूनते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भूनते रहेंगे तो आपको टेक्सचर दिखेगा इसका बहुत ही बढ़िया और इसका घी है अलग-अलग छूटने लग जाएगा। उससे ही आपको मालूम पड़ेगा कि आपका हलवा जो है अच्छी तरह से पक चुका है। तो फ्रेंड्स, अब बारी आती है इसके अंदर फ्लेवर ऐड करने की। तो फ्लेवर के लिए मैं इसके अंदर इलायची पाउडर है वो ऐड करूँगी और मैंने बादाम है उसको छोटे टुकड़ों में काट लिया है तो बादाम भी ऐड कर दूँगी और उसी के साथ मैं काजू भी ऐड कर दूँगी। अब है ना सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप ड्राई फ्रूट की मात्रा जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स, हमारा हलवा लगभग तैयार हो चुका है। इसको दो से पाँच मिनट तक स्लो गैस पर इस तरह से भूनते रहेंगे तो इसका टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आने वाला है। और सत्यनारायण के शीरे में कितना मेज़रमेंट लगता है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो देखा ना फ्रेंड्स, कितना आसान तरीका है suji ka halwa बनाने का। तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई भी कॉस्ट नहीं है। तो ये देखिए हमारा माता जी का भोग है बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको सर्व कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। अगर मैंने दिखाया उस तरह का आपको प्रेजेंटेशन करना है तो आपके यहाँ कोई भी इस तरह का बाउल हो या छोटी कटोरी है, आप उस तरह से ले सकते हो और इसको पूरा भर दे और अच्छी तरह से टैप कर ले या इस तरह से स्पैचुला की हेल्प से सीधा कर दे और एक प्लेट ले उसमें उल्टा कर दे ये कटोरा, तो आपका प्रेजेंटेशन है ना इस तरह का दिखेगा। अगर आपको भोग लगाना है तो पूजा की थाली में आप कटोरी या प्लेट रख के भगवान जी को भोग लगा सकते हैं। अगर किसी का जन्मदिन है, घर में कुछ मीठा नहीं है तो तुरंत ही आप suji ka halwa बना के उनको सर्व कर सकते हैं या मेहमान को भी खुश कर सकते हैं। तो है ना इजी तरीका। तो फ्रेंड्स, मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूंगी अगले मंगलवार को शाम को चार बजे। Thanks for watching. Happy Navratri to all.